Hello friends and welcome to my YouTube channel Genius Expert. और आज हम सॉल्व करने वाले क्वेश्चन यहाँ पे मोशन से आपका Class11 का फ्रिक्शन रिलेटेड प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे आपको दे रखा है कि एक a bend in a level road, ठीक है, एक रोड है जिसका देखिए यहाँ पर रेडियस दे रखा है, यानी कि सपोज यहाँ पे अगर आपको रेडियस दे रखा है इसका मतलब हमें समझ में आता है कि ये एक सर्कुलर, एक सर्कुलर रोड है, ठीक है, उसका रेडियस 100 मीटर है। आपको जो है यहाँ पे फाइंड करना मैक्सिमम स्पीड विच एक कार, जैसे ही एक कार सपोज कि यहाँ पे एक कोई कार है तो ये जब कार इस तरफ सपोज कि ये टर्न घूम रहा है, ठीक है, टर्न ले रहा है, टर्निंग ले रहा है, तो ये स्किड ना करे, यानी कि एक्सीडेंट होने के चांसेस ना हो। स्किड ना करे मतलब क्या कि अगर रोड है तो वो अगर रास्ता इस तरह है तो ये जाते जाते ऐसे अगर चला गया इस तरफ, ठीक है, स्किड हो गया, या फिर अदरवाइज ये घूम रहा है इस तरफ तो ये इसके अंदर इधर तरफ चला गया, तो that is accident होने का चांस है, है ना। तो वो एक्सीडेंट ना हो तो यहाँ पे कोफिशिएंट फ्रिक्शन दे रखा है टायर और रोड के बीच का, आपको निकालना है यहाँ पे मैक्सिमम स्पीड। ध्यान दीजिए मैक्सिमम स्पीड, स्पीड यानी कि वेलोसिटी that is we, दोनों को हम वी से ही डिनोट करते हैं। तो हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, सबसे पहले गिवन आपको क्या दे रखा है, यहाँ पे आपको दे रखा है रेडियस, ठीक है, रोड का। तो हम लिख सकते हैं यहाँ से रेडियस ऑफ रोड, या फिर आप सर्कुलर पाथ भी लिखो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो 100 मीटर आपको दे रखा है, मीटर में है, चेंज करने का जरूरत है नहीं। अब यहाँ पे देखिए दूसरा चीज हमें क्या पता है, म्यू, म्यू आपका coefficient of friction, coefficient friction को हम म्यू कहते हैं, 0.8 दे रखा है। आगे देखिए यहाँ पर आपको और कुछ दे नहीं रखा है। अब हम यहाँ से क्या करेंगे, आपका यहाँ से हम देख सकते हैं कि जो कार है हमारा, the car will not skid, कब ये स्किड नहीं करेगा तो उसका कंडीशन क्या होगा कि इफ अगर जो है आपका जो फोर्स होगा, ठीक है, फोर्स ऑफ किसका, फ्रिक्शन का। फ्रिक्शन क्या करता है, जनरली मोशन को रोकता है, है ना, उसके अपोजिट में लगता है। तो देखिए यहाँ पे आपका जो है फोर्स ऑफ फ्रिक्शन अगर ये रोकेगा, ठीक है, प्रोवाइड्स, अगर फोर्स ऑफ फ्रिक्शन यहाँ पे लगेगा तभी तो वो जो है रोकेगा, तो प्रोवाइड the centripetal force. तो यहाँ पे देखिए सर्कुलर पाथ में क्या होगा, एक सेंटर है तो यहाँ से सेंट्रिपिटल फोर्स लगेगा, तो सेंट्रिपिटल फोर्स लगेगा तो बेसिकली हम वही चीज लिख रहे हैं कि सेंट्रिपिटल फोर्स लगेगा। तो यहाँ पे सर्कुलर पाथ के लिए जब भी याद रखिएगा सर्कुलर पाथ का जब आपको क्वेश्चन दे रखा होगा तो आपको वहां पर जो आपका यहाँ से आपका क्या हो जाएगा, फ्रिक्शन का, ठीक है, यहाँ पे हम लिखते हैं सेंट्रिपिटल फोर्स का। तो यहाँ से सेंट्रिपिटल फोर्स क्या हो जाएगा, यहाँ से mu M G, mu M G. अब इसको हम क्या लिख सकते हैं, एम बी स्क्वायर और बाय में आर, ये होता है ना हमारा फॉर्मूला। ये हो गया सेंट्रिपिटल फोर्स का। बेसिकली अगर हम यहाँ पे पूरा लिखे लैंग्वेज में आपका तो सेंट्रिपिटल फोर्स, ठीक है, ये आप समझ जाइएगा, ठीक है। या फिर हम यहाँ पे ए आर लिख दें, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, इससे इंडिकेट करते हैं हम। सेंट्रिपिटल फोर्स है तो यहाँ पर हम जो है, तो यहाँ से देखिए आपका ये जो फॉर्मूला होता है वही हम लिखे हैं M V square by R. यहाँ पे आपका सेंट्रिपिटल फोर्स का। तो सही है, आपको जो है ये चीज पता कैसे चलेगा, आपको सिंपल सा आपको लॉजिक समझना है, आपको ये सब कुछ नहीं हमें पता, ठीक है। यहाँ पे आपको कहाँ पे क्या यूज करना है, आपको सिंपल यहाँ पे ध्यान क्या रखना है कि आपको निकालना क्या है, मैक्सिमम स्पीड। मैक्सिमम स्पीड का मतलब क्या, वी मैक्स निकालना है, डेट इज मैक्सिमम वेलोसिटी, या फिर बोल लो। तो ये इसका फॉर्मूला क्या होता है, अगर आपको फॉर्मूला याद है तो आपको पता चल जाएगा कि हमें क्या क्या चीज निकालना है, कैसे निकलेगा। तो यहाँ पे देखिए ये होता है हमारा फॉर्मूला अंडर रूट का म्यू आर जी। तो अगर हमें यहाँ पे म्यू दे रहा है, यहाँ पे आर दे रखा है, यहाँ पे आपको जी, जी हम ले लेंगे आपका सिंपल जी जो है आपका। तो ये सब, ये सब जो हम लिख रहे हैं, ठीक है, ये बेसिकली इसको जो है थोड़ा सा डिस्क्राइब करने के लिए लिख रहे हैं। तो हमें जो फॉर्मूला यूज करके डायरेक्ट आपका इसी से आंसर आएगा, ठीक है। तो हम इस फॉर्मूला को बेसिकली यूज करेंगे। तो यहाँ से हमारा क्या आ जाएगा, वी मैक्स जो आ जाएगा, यानी कि आपका जो मैक्सिमम स्पीड है, ये मैक्सिमम स्पीड आपका कितना आ जाएगा, अंडर रूट का म्यू आर जी। ये देखिए आपका बहुत सारे फॉर्मूलाज होते हैं, आप थोड़ा सा आ, क्या हो जाएंगे, कंफ्यूज हो जाएंगे, कंफ्यूज नहीं होना है। ये फॉर्मूला जो है आपका वी मैक्स का म्यू आर जी, ये केवल और केवल आपका सर्कुलर पाथ के लिए है। जब सर्कुलर पाथ में आपका कोई भी कार या फिर कुछ भी आपका टर्निंग लेता है तो उस केस में आपका म्यू आर जी आएगा अंडर रूट का, यानी कि सर्कुलर पाथ में अगर कोई भी बॉडी मूव कर रहा है, उसमें बैंकिंग ऑफ रोड या कुछ भी इस तरह का नहीं लिखा हुआ है यहाँ पर, तो आपका जो है सिंपल ये हो जाएगा। तो अब यहाँ पे पुट करेंगे अब हम इसको इक्वेशन में। तो यहाँ से देखिए आपका अंडर रूट का म्यू का वैल्यू दिया है 0.8, आपका आर का वैल्यू दे रखा 100, और जी हम ले लेंगे आपका यहाँ से मान लीजिए जी हम ले लेते हैं तो जी आपका 9.8 होता है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर।
ठीक है, तो ये जो है हम एक्यूरेट ले लेंगे, तो ये हो गया हमारा। अब इसको सॉल्व करेंगे, सॉल्व करेंगे तो आपका देखिए यहाँ पे कैसे सॉल्व करेंगे हम, ये पॉइंट हटाएंगे तो एक जीरो नीचे लगेगा, ये भी आपका एक जीरो लगेगा, ये बेसिकली आपका पूरा आ जाएगा ये चीज। तो आपका यहाँ से क्या है, एक जीरो एक जीरो कैंसिल हो गया, एक जीरो एक जीरो कैंसिल हो गया, आपको इसको क्या कर लेना, मल्टीप्लाई कर लेना है। अब यहाँ से देखिए वी मैक्स इक्वल्स टू, अब हम यहाँ पे लॉन्ग आपका लगेगा प्रोसेस, अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे फिर उसको फिर से उसका निकालेंगे, ठीक है, स्क्वायर रूट, तो हम जो है वैसा नहीं करेंगे। हम यहाँ पे क्या करेंगे, एट का जो है आपको कितना टाइम्स आएगा, तो टू का जो है थ्री टाइम्स आता है एट, ठीक है। अब नाइन्टी एट का, नाइन्टी एट का अगर हम निकालें तो यहाँ से देखिए अगर हम इसका प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड करते हैं तो टू से टू फोर जा एट, वन कैरी, टू नाइन जा सेवन और सेवन, ठीक है। तो यहाँ से two into seven into seven ये आ गया हमारा। अब देखिए वी मैक्स जो आएगा आपका, ठीक है, मैक्सिमम स्पीड, यहाँ से आपका टू पेयर निकला, यहाँ से टू पेयर, यहाँ से टू पेयर, क्या आ जाएगा two into two into seven बाहर आ जाएगा। तो ये बेसिकली फोर, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट जो है मीटर पर सेकेंड में होता है स्पीड का। तो ये जो है आपका जो आंसर हो जाएगा। आई होप कि आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में आया होगा तो एक लाइक तो बनता है, subscribe the channel and also press the bell icon so that कि आपको नेक्स्ट वीडियोस जो है आपको मिलती रहे। So thank you so much. Link जो है डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे इससे रिलेटेड जो भी वीडियोस हैं। So thanks you so much.